हेलो दोस्तों, तो आज अपन review करने वाले हैं doctor g movie का, जिसमें है aayushmann Khurrana, rakul preet singh, Shefali Shah और भी बहुत सारे बढ़िया एक्टर। तो दोस्तों ये वाला साल तो bollywood के लिए बहुत ज़्यादा ख़राब रहा, स्पेशली aayushmann Khurrana जो back to back hit films दे रहे थे, उन्होंने भी अपनी लास्ट फिल्म अनेक्ट बहुत बहुत बेकार दी, लेकिन फाइनली वो अपने एक्सपेरिमेंटल रोल्स के साथ वापस आ चुके हैं। और इस बार इन्होंने रोल किया है गायनोलॉजिस्ट का, जो कि है मेल डॉक्टर है, जो कि गायनोलॉजिस्ट है, जो कि जिसको सोसाइटी जल्दी एक्सेप्ट नहीं करती है। तो चलो दोस्तों अपन इस movie का पॉइंट वाइज review करते हैं कि स्टोरी कैसी थी, परफॉर्मेंस कैसी थी, क्लाइमेक्स क्या था और ये movie थिएटर में देखने लायक है कि नहीं। तो सबसे पहले स्टोरी बात स्टोरी की बात करें तो स्टोरी तो आपको ट्रेलर में आइडिया आ गया था कि मैं एक मेल गायनोलॉजिस्ट है जिसको सोसाइटी जल्दी एक्सेप्ट नहीं करती है कि फीमेल्स यार एक मेल गायनोलॉजिस्ट के पास अपना चेकअप कैसे कराएं, किस तरह डॉक्टर को भी ऑकवर्ड फील होता है, किस तरह फीमेल्स को भी उनके पास चेकअप कराने में ऑकवर्ड फील होता है। तो ये सब इस movie में दिखाया गया है, वो भी फ़नी वे में और थोड़ा लव स्टोरी वाले एंगल से, जो कि बहुत बढ़िया था और क्लाइमेक्स तो लाजवाब था यार। और फिर बात करें परफॉर्मेंस की तो देखो यार aayushmann Khurrana बहुत ही बेहतरीन एक्टर है, काफ़ी बढ़िया एक्टर है और जब वो इस तरह के रोल्स करते हैं तो पता नहीं क्यों वो उन रोल्स में इन्वॉल्व हो जाते हैं। जब भी वो सोशल प्रॉब्लम से रिलेटेड रोल तो वो उन रोल्स में इन्वॉल्व हो जाते हैं और उस रोल को इतने बढ़िया तरीके से निभाते हैं, लाजवाब तरीके से, तो उनका काम कमाल का था। और rakul preet singh की बात करें तो देखो उन वो भी लाजवाब एक्टर है, उनका काम भी बहुत बढ़िया था। लेकिन स्पेशली इसमें अगर किसी का काम बहुत ज़्यादा बेहतरीन था तो वो थी Shefali shah, जो कि पता नहीं यार ये वाला कैरेक्टर मुझे उनका कुछ ज़्यादा ही अच्छा लग गया, उनका काम बहुत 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 बढ़िया था। और फिर बात करें अपन इस movie के क्लाइमेक्स की तो यार देखो यार क्लाइमेक्स में स्टोरी अपन को थोड़ी इस तरह की देखने मिलती है कि जो अंडर एज गर्ल्स होती है वो किस तरह बड़े लड़कों को डेट करती है, फिर वो लोग उनका कैसे मिसयूज़ करता है। देखो यार ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है यार, आज के टाइम पे ये काफ़ी कॉमन हो गया है कि जो लड़कियां अंडर एज है वो भी काफ़ी बड़े-बड़े लड़कों को डेट करती है, एबोव एज के वालों को, जो कि उनका सिर्फ यूज़ करते हैं, जबकि उनको ना ही उनके साथ कोई फैमिली का प्लान होता है ना ही मैरिज का, कुछ काफ़ी ऐसा करते हैं। ये आजकल सोसाइटी में बहुत ज़्यादा हो गया है, जो कि बहुत बुरा लगा। मैं सच कहूँ तो जब मैंने ये क्लाइमेक्स देखा था तो स्पेशली देखो जब मैंने ये क्लाइमेक्स देखा तो मुझे पर्सनली बहुत बुरा फील हुआ, क्योंकि यार जो चीज़ movie में देखकर इतनी बुरी फुल, बुरी फील हुई तो सोचो यार जब वो रियल लाइफ में किसी ने फेस करी हो या देखी हो तो कितना बुरा लगता है। तो यार ये चीज़ इतनी बड़ी भी नहीं, ये आसपास भी हम लोगों ने बहुत देखा है यार। तो ये चीज़ जब थिएटर में मैंने देखी तो डबल गुस्सा आया यार कि साला हाँ यार ये तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, लेकिन गर्ल्स ने काफ़ी सारे बॉयज़ ये बात समझते नहीं है यार। और फिर देखो पूरी मूवी की बात करें कि मूवी थिएटर में देखने लायक है कि नहीं, तो देखो ये काफ़ी सारे जो review करने वाले उनका कहना है कि मेल गायनोलॉजिस्ट तो ये तो मामूली बात है, लेकिन हाँ माना कि ये मामूली बात है, होते हैं आज के टाइम पे भी, लेकिन अपन सोसाइटी वाले कोई भी उनको जल्दी एक्सेप्ट नहीं पा कर पाते। अरे अपन खुद जब हॉस्पिटल जाते हैं किसी फीमेल का चेकअप कराना तो अपन फीमेल डॉक्टर प्रीफर करते हैं। तो यार ये माना कि ये आम बात है, लेकिन फिर भी ये बड़ी बात है क्योंकि अपन उनको एक्सेप्ट नहीं कर पाते हैं। और फिर अपन पूरी मूवी की बात करें तो देखो पूरी मूवी काफ़ी लाजवाब थी। कुछ कुछ सीन तो इतने सीरियस थे कि अपन कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहाँ पर अब हंसे या फिर हमदर्दी जताए, ऐसा फील होता है। लेकिन पूरी मूवी काफ़ी बढ़िया थी, स्पेशली गर्ल्स के लिए यार। मैं तो प्रीफर करूँगा कि मोस्टली ये, और एक और बात दोस्तों कि ये मूवी एटीन प्लस है, इस बात का ध्यान रखना। और मैं स्पेशली गर्ल्स को प्रीफर करूँगा कि ये मूवी उनको देखनी चाहिए। ये देखकर उन्हें काफ़ी आइडिया मिल जाता है कि कहाँ पर आपका किस तरह यूज़ हो रहा है। देखो कोई भी लड़की चाहे छोटी एज की हो या बड़ी एज की हो, इतनी बेवकूफ़ तो नहीं होती है। जब भी अगर उसका यूज़ हो रहा है कहीं पे तो उसको आइडिया आ जाता है। जब भी आपको आइडिया आ जाए, अंदर से आवाज़ आ जाए कि नहीं यहाँ पे तो मेरा यूज़ मस मिस यूज़ हो रहा है या मेरे साथ गलत हो रहा है, तो फिर उस जगह से निकल जाओ यार, क्योंकि फिर आगे जाकर बहुत प्रॉब्लम होती है यार, वो जो कि बहुत बुरा है ना। आजकल के यार मेल्स फीमेल्स ये पता नहीं आज के टाइम के लोगों को हो क्या गया है। जो ऐसे मेल्स होते हैं वो भी जो शादीशुदा होते हैं वो भी यार इस तरह की हरकतें करते हैं जो कि बहुत बुरा लड़का लगता है। और जो गर्ल्स यार ऐसे लोगों के बातों में आ जाती है उनसे तो क्या ही कहना। देखो इतना बेवकूफ़ कोई नहीं होता है, किसी का यूज़ होता है तो उसको आइडिया आ जाता है। तो प्लीज़ गर्ल्स अपना ध्यान रखा करो यार। तो दोस्तों पूरी मूवी काफ़ी बढ़िया थी और मैं तो आपको कहूँगा कि इस मूवी को थिएटर में आपको देखना ही चाहिए, स्पेशली गर्ल्स को। तो दोस्तों ये था अपना personal opinion और review. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना। और दोस्तों ये review और opinion हमारे पर्सनल होते हैं तो कोई भी इसे दिल पे नहीं लेगा। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में।